Hello Guys, आचाए Guitar Listen मैं रहूं या ना रहूं Song का है जो कि अर्मान मिलिक जी ने गाया है So, Cap on the third fret और गाने की starting होती है C major chord से मैं रहूं या ना रहूं फिर D major तुम मुझे मैं G major कहीं वाकी C major रहना तो इस गाने पे जो instrument part लगने वाला है G major ते कुछ आचे से भी होगा मैं रहूं त्यानारं तुम चांगराखे माई मुझे नी दलाई जो आखेर तुम खांवल में आतेना So guys I clean F major Se start hoगी G-major A-men C-major G-major C-major तो यह कुछ ऐसे play होगा बस इतना है तुम से कहना, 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 बस मा रहूं या ना रहूं तुम मुझम कही बाप की रहा हो गाइस आगे के लाएंग C मेज़ स्टाइट होगी कि सी रोज वारश F मेज़ जो आहे D मेज़ समझ लेना भूदो G मेज़ मैं मैं हूँ कि सी रोज वारश जो आहे तुमझ लेना भूदो में मैं हूँ सो गाइस आगलाइन अ मैंसे स्टाइट होगी सुवादू पुतुन को F मेज़ सद्दाए फिर D मेज़ समझ लेना के लो G मेज़ मैं मैं हूँ ते कुछ आपले होगा सुवाद गूप तुमको सचा हे समझ लेना कूनू नहा सो गाइस आए के लाइन से स्टाइट होगी कुछ कहूँ G मेज़ C मेज़ कहूँ फिर D मेज़ तो कुछ इस तरह से प्ले होगा तो गाइस के लास पहरा में आपको सेकेंड पहरा के सारे कॉड्स रिपीट कर देना है और वो कुछ इस तरह से प्ले होगा हवाओं में लपटा हुआ मैं कुजर जाओं का तुम को छोखे अगर मन हो तो रोक लेना ठहर जाओं का इन लबों पे तो गाइस आगे के लाइन में जो कॉड्स लगने वाले हैं वो मैं आपको पहली बता चुका हूँ और वो कुछ इस तरह से प्ले होगा तो गाइस आगे के लाइन में जो कॉड्स लगने वाले हैं वो मैं आपको पहली बता चुका हूँ और वो कुछ इस तरह से प्ले होगा तो गाइस के बाद हमें मैं रहूं या ना रहूं वाला पार्ट फिर से रिपीट कर देना है कुछ इस तरीके से मा रहूं या ना रहूं तुम मुझे कर बाद की रहा कि अग्राइड के अग्राइब लेसन रिपे फिनिश होता है मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में ठ्यांक कि सो मच